दोस्तों मेरा नाम है कुमकुम बनवाल राहुल गांदी की भारत जड़ो यात्रा पर वैसे तो मीडिया और बीजेपी खास बात नहीं करती है लेकिन जब से RBI के पूर्ब गवरनर रगुराम राजन राहुल गांदी की भारत जड़ो यात्रा में शामिल हुए तब से बीजेपी और उसकी मीडिया दोनों अचानक सकरिये हो गए लेकिन ऐसे लोग शायद खुद मोदी जी की रगुराम राजन की ये तारीफ सुने तो उन्हें पता चलेगा कि मोदी जी ने कितनी भरबर के तारीफ रगुराम राजन की करिये दोस्तो रगुराम राजन जो RBI के पूर्व गवर्नर हैं और मोधी सरकार की आर्थिक नीतियों की लगातार आलोचना करते रहे हैं वो कॉंग्रिस की भारत जड़ो यात्रा में शामिल हुए तो बीजेपी आईटी सेल के हेड अमित मालविय ने कहा रगुराम राजन पूर्व RBI गवर्नर जो कॉंग्रिस द्वारा नियुक्त किये गए आज भारत जो यात्रा में शामिल हुए तो हमें कोई हैरानी नहीं वो अपने आपको अगला मनमोहन सिंग देखना चाहते हैं बस इतना कहना चाहता हूं कि अर्थ व्यवस्ता पर उनकी क कमंट्री को अब तिरसकार के सांथ खारिच कर देना चाहिए क्योंकि वो अवसर वादी है तो जिस रगुराम राजन को बी-ज़ए-पि आई-टी सेल अवसर वादी कह रहे हैं उन रगुराम राजन की मोदी जी हां प्यम मोदी तारीफ कर रहें बलकि तारीफ ही नहीं कह रहें रहें कि देश भकती में रगुराम राजन में बहुत... भारत को प्रेम करने वाला इंसान है। भारत को प्रेम करने वाला इंसान है अब क्या किया जाए सोचल मीडिया का तहकाना है यह ऐसी चीज यहां कुछ भी न पुराना नहीं होता रगुराम राजन की देशभक्ती जराबी कम नहीं है मेरा अनुभव उनके साथ अच्छा रहा है वक्त भी देखे क्या क्या खेल खेलता है जिस चैनल में कुछ साल पहले मोदी जी पीम रहते हुई इंटर्व्यू दे रहे थे बताईए शिव शंकर मोहद है यहां मोदी जी गुराम राजन को सच्छा देशभक्त बता रहे हैं और आप उन्हें मोदी का विरोधी बता रहे अरे गोदीगिरी की ऐसी क्या चल दिबाजी कि आप अपने ही चैनल का पुराना इंटर्व्यू देखना भूल गए कोई बात नहीं आर्काइफ में जाकर आप देख सकते हैं पूरा इंटर्व्यू आप इक का चैनल का आप क्या देखकत है यह तो चोटी सी खिलिप हमने द पत्ति नहीं रही वो तो उनकी तारीफ कर रहे हैं उनको देखभ्वत बता रहे हैं ये तक के रहे हैं कि रगुराम राजन को किसी फर्द की आविश रखता नहीं वह जहां भी रहेंगे देश के बारे में कुछ ना कुछ करते रहेंगे तो जब मोदी जी रगुराम राजन की तारीफ करी चुके हैं तो ना केवल मीडिया को बलकि BJP को भी रगुराम राजन की मोदी सरकार को लेकर जो आर्थिक नीतियों की आलोचना है खुल कर उनका सम्मान करना चाहिए खुले मन से उसको सुनना चाहिए सिरे से नाकारने की बजाए उसका आत्मसाथ करना चाहिए क्योंकि घ्यान और अच्छी बातें और अच्छे सुझाव कहीं से भी मिले उसको लेना चाहिए उसको ग्रहन करना चाहिए दोस्तों आप रगुराम राजन पर पीजेपी और मीडिया के ऐसे दोगले पंपन क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दीजेगा चैनल को जॉइन भी करें सब्सक्राइब भी करें और अब यूट्यूब ने हमें थांक्स का ऑप्शन दे रही है जिसके जरी आप हमारे फ्री जॉर्नलिजम को सपोर्ट कर सकते हैं